नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आपसे अगर मैं पूछूं कि हमारे देश में गरीब कितने लोग हैं, तो अगर आप सरकारी आंकड़े लेंगे तो 100 में से 23 लोग गरीब हैं। और ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि एक टाइम पे तो 100 में से 35, 36, 40 लोग गरीब थे। लेकिन अगर सिर्फ 23 लोग 100 में से गरीब हैं तो जब Coronavirus के चलते दुनिया भर में लॉकडाउन हो रहा है और हमारे देश में भी लॉकडाउन हो गया, आप घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं, तो इसका मतलब सिर्फ 23% लोगों को घर में रहने के लिए सरकार को मदद करना पड़ेगा। बाकी लोग तो खुद अपनी मदद कर लेंगे क्योंकि वो तो गरीब है नहीं, है ना। लेकिन क्या ये सच है? जी नहीं। सरकार ने जो नया रिलीफ पैकेज दिया है उससे साफ एक चीज होता है कि हमारे देश में गरीब 60% लोग हैं। ये सरकार का जो नया रिलीफ पैकेज है उसी से पता चलता है। कैसे, इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। तो सरकार ने ऐलान क्या किया है? Nirmala Sitharaman जी ने कहा है कि देश के 80 करोड़ लोगों को 5 किलो अनाज, चाहे वो गेहूं हो या चावल हो, वो मुफ्त में बांटा जाएगा अगले 3 महीनों के लिए। क्यों? क्योंकि अगर लॉकडाउन हो रहा है 21 दिन का और उसके बाद काम भी नहीं मिलेगा तो उनको मुफ्त अनाज की ज़रूरत पड़ेगी। साथ में हर परिवार को, राशन कार्ड वाले परिवार को 1 किलो दाल हर महीने मुफ्त दिया जाएगा। किन लोगों को मुफ्त दिया जाता है? गरीब लोगों को ना, गरीब है इसीलिए दिया जा रहा है। अगर 80 करोड़ है तो वो लगभग हमारे देश के आबादी का 57% होता है, यानी कि देश की आबादी का कम से कम 57% लोग गरीब हैं। ये सरकार का रिलीफ पैकेज खुद मानती है। और ये रिलीफ पैकेज आप कह सकते हैं गरीब नहीं है ये लोग, आम तौर पे ये लोग गरीब नहीं है, नॉर्मल है, लोअर मिडिल क्लास लोग हैं, गरीबी रेखा के ऊपर हैं, लेकिन अभी काम नहीं है इसलिए वो गरीब हो जाएंगे, इसलिए सहायता की ज़रूरत है। तो क्या प्रधानमंत्री की ये जो योजना है उसका नाम होना चाहिए था प्रधानमंत्री जन कल्याण योजना, है ना? नहीं, इस योजना का नाम प्रधानमंत्री ने खुद दिया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, यानी कि सरकार खुद मानती है कि ये सब लोग गरीब हैं। आपको बता दूं कि नए आंकड़े जो हमारे पास हैं, उसके बाद आंकड़े उतने हैं नहीं, 23 करोड़ हमारे देश में राशन कार्ड होल्डर हैं। 23 करोड़ अगर राशन कार्ड होल्डर हैं तो 80 करोड़ से भी ज़्यादा लोग होने चाहिए, क्योंकि औसतन हमारे देश में एक परिवार में साढ़े चार लोग हैं। साढ़े चार तो कोई होता नहीं, आधा कोई होता नहीं है, लेकिन मतलब कि औसत आप अगर निकालेंगे तो दो परिवार में नौ लोग हैं, उससे भी कहीं कहीं पे ज़्यादा हैं, गांव में ज़्यादा हैं, गरीबों में तो ज़्यादा है, लगभग पाँच के आसपास है जो राशन कार्ड होल्डर हैं। यानी कि अगर तेईस करोड़ लोग राशन कार्ड होल्डर हैं तो आप आराम से कह सकते हैं कि सौ करोड़ लोग राशन लेते होंगे, राशन के ऊपर डिपेंड करते होंगे। सौ करोड़ में से ज़्यादातर लोगों को राशन जो मिलता है वो सस्ते में नहीं मिलता है, थोड़ा बहुत मिलता है। कहीं कहीं पे एक किलो अनाज प्रति व्यक्ति मिलता है, कहीं पे अनाज ज़्यादा पैसे में मिलता है। तो अब अगर मुफ्त अनाज बांटा जा रहा है सरकार के आंकड़ों से 80 करोड़, हो सकता है उससे भी ज़्यादा, तो हम कह सकते हैं कि ये सब गरीब लोग हैं। यानी कि 60 से पैंसठ या उससे भी ज़्यादा लोग हमारे देश में गरीब हैं और उनको मुफ्त खाने की ज़रूरत है, नहीं तो वो ये लॉकडाउन या Coronavirus के चलते जो कहर हुआ है उससे नहीं निकल पाएंगे। और ये सिर्फ Nirmala Sitharaman जी ने जो पाँच किलो फ्री में दिया वो नहीं है। आप देखिए कि एक दिन पहले, उससे एक दिन पहले Prakash Javadekar जी ने कहा था कि तीन महीने के लिए एक नया स्कीम लॉन्च किया जा रहा है, जिसके बारे में Nirmala Sitharaman जी ने भी कहा, जिसके चलते हर आदमी को जो राशन कार्ड होल्डर है 80 करोड़ लोगों को प्रति व्यक्ति हर महीने सात किलो चावल या गेहूं दिया जाएगा। चावल तीन रुपए किलो, गेहूं दो रुपए किलो। और उन्होंने कंपेयर किया था कि चावल का दाम सैंतीस रुपए किलो है और गेहूं का दाम सत्ताईस रुपए किलो है। इन दोनों से अगर हम घटाकर देखें तो चावल तीन रुपए, गेहूं दो रुपए। Nirmala Sitharaman जी ने कहा है कि ये जो मुफ्त पांच किलो और मिलेगा तीन महीने तक, Prakash Javadekar का स्कीम भी तीन महीने का है, Nirmala Sitharaman जी का भी जो अनाउंसमेंट है वो भी तीन महीने का है। ये जो पांच किलो मुफ्त मिलेगा वो पहले जो मिल रहा है उससे भी ज्यादा, यानी कि सात किलो कम पैसे में और पांच किलो और मुफ्त। अब आप सोचिए, अगर एक परिवार में चार लोग हैं, हम सोच लेते हैं हम दो हमारे दो वाला परिवार है, लेकिन गरीब परिवार है, उनको मुफ्त अनाज की ज़रूरत है। वो 28 किलो अनाज, 28 किलो अनाज जो कि जावड़ेकर जी ने अनाउंस किया है, वो उनको मिलेगा दो से तीन रुपए में। यानी कि अगर उन्होंने सिर्फ चावल लिया जो कि ज़्यादा महंगा है, उनको चौरासी रुपए देने पड़ेंगे। साथ में पांच किलो प्रति व्यक्ति मुफ्त मिलेगा। पांच इंटू चार कितना हुआ? बीस। अट्ठाईस किलो तीन रुपए में और बीस किलो मुफ्त, अड़तालीस किलो उनको अनाज हर महीने मिलेगा सिर्फ चौरासी रुपए देकर, सिर्फ चौरासी रुपए देके। यानी कि परिवार के हर सदस्य को 12 किलो अनाज मिलेगा और देना पड़ेगा उनको 21 रुपए उसके लिए हर व्यक्ति का। और उसका अगर मैं डेली देख लूं तो 40 पैसे में 40 पैसे में 400 ग्राम अनाज मिलेगा उनको। 400 ग्राम अनाज से कितना कैलोरी होता है, कितनी ऊर्जा होती है, ये हर आदमी को लगभग कहा जाता है 2400 से 2800 कैलोरी हर रोज़ लेना पड़ता है। और सबसे ज़्यादा तो लेना पड़ता है जो लोग मैनुअल काम करते हैं, जो मजदूरी करते हैं, जो घर पे बैठ के इस तरीके से जैसे मैं कर रहा हूँ करते हैं, उनको उतनी ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन 2400 से 2800 कैलोरी लेना पड़ेगा। मुफ्त जो मिल रहा है उसका मैंने एक कैलकुलेशन किया है, लगभग 1500 से 1600 कैलोरी डेली उनको मिलेगा सिर्फ 40 पैसे देकर, सिर्फ 40 पैसे देकर, हर रोज नहीं, हर वक्त के लिए नहीं, अगले तीन महीने तक अगर वो अनाज उन तक पहुंचे। ये भी बड़ी बात है क्योंकि हम जानते हैं लॉकडाउन में क्या हो रहा है, लोग जा रहे हैं मार्केट में तो उनको पीटा जा रहा है डंडों से। हो सकता है एक हफ्ते में ये सब बंद हो जाएगा, अनाज तक लेने जा सकेंगे लोग, राशन की दुकान से अनाज लाएंगे। 40 पैसे प्रति व्यक्ति प्रतिदिन में उनको लगभग 1600 कैलोरी का खाना मिलेगा। साथ में दाल मिल रहा है। दाल आप जानते हैं कम से कम आपको अगर चार लोग हैं या पांच लोग हैं, कम से कम आपको 80 से 100 ग्राम दाल का बनाना पड़ता है। चाहे आप बिल्कुल पतला सा दाल बनाइए, एक मील में आपकी ज़रूरत पड़ती है। मतलब एक किलो दाल एक परिवार के लिए 10-12 दिन से ज़्यादा नहीं चल सकता, 10-12 मील से ज़्यादा नहीं चल सकता। हर परिवार को एक किलो आ, मिल रहा है मुफ्त दाल अगले तीन महीने के लिए, यानी कि लगभग हर रो आ, हर ढाई दिन में या हर पाँच मील में एक मील में वो दाल मुफ्त की खा सकते हैं। इससे भी थोड़ा बहुत प्रोटीन इनको मिलेगा। अब आप कहेंगे कि ये खाना तो ठीक है मिल गया मुफ्त का, लेकिन बनाएंगे कैसे? बनाने के लिए तो कुछ चाहिए, चूल्हा का खर्चा है, गैस का खर्चा है। अब क्या किया है सरकार, 80 करोड़ लोगों को ये दे दिया है। साथ में सरकार कह रही है जितने भी Ujjwala Scheme में लगभग साढ़े आठ करोड़ लोगों को, औरतों को फ्री Ujjwala Scheme में पहला उनको जो एलपीजी का गैस सिलेंडर मिला था, अब उनको अगले तीन महीने तक जब भी ज़रूरत होगा फ्री एलपीजी का गैस सिलेंडर उनके पास डिलीवर किया जाएगा। यानी कि हुए आठ करोड़ तीस लाख घरों में गैस सिलेंडर फ्री में आएगा। अब आठ करोड़ तीस लाख महिलाएं, मतलब आप सोच सकते हैं लगभग 35 करोड़ लोगों को इसका फायदा पड़े पहुंचेगा। 35 से 40 करोड़ लोगों को इसका फायदा पहुंचेगा। यानी कि खाना बनाने का जो ईंधन है वो भी मुफ्त अगले तीन महीनों के लिए। साथ में अगर आपको सब्जी खरीदना है, आपको फल खरीदना है, दूध खरीदना है, अंडे खरीदने हैं, मांस मछली खरीदनी है, तो उसका पैसा कहाँ से आएगा? काम तो मिलेगा नहीं अगले 21 दिनों तक। और हम जानते हैं ज़्यादातर हमारे देश में जो लोग हैं उनको पेड लीव नहीं मिलता है, वो अगर काम ना करें उनको पैसे नहीं मिलेंगे क्योंकि वो दिहाड़ी में काम करते हैं। लगभग 90% लोग हमारे देश में उनको पेड लीव नहीं मिलता है। अब आप सोचिए इनको पैसे कहाँ से मिलेंगे? तो सरकार ने क्या किया है कि पीएम किसान के अंतर्गत, पीएम किसान के अंतर्गत लगभग साढ़े आठ से नौ करोड़ जितने भी लोगों को इसका फायदा पहुंचता है, आठ करोड़ सत्तर लाख के आसपास लोग हैं जिनको ये फायदा पहुंचते, किसान है, उनको दो हज़ार रुपये का जो किश्त मिलने वाला था जून के अंत में, वो अभी मिलेगा, अप्रैल में मिलेगा, हाथ में दो हज़ार रुपये आ गए। अब जितने भी जनधन योजना वाले महिलाएं हैं, जिनके पास जनधन का अकाउंट है, उनको सबको हर महीने अगले तीन महीने तक पाँच सौ पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तो आप देख लीजिए, छोटे किसान, मझले किसान जो है, छोटे किसान या सीमांत किसान है, उनको दो हज़ार रुपये अभी हाथ में आ जाएगा। फरवरी के एंड में एक दो हज़ार आया था, साथ में पाँच सौ रुपये महिला के अगर अकाउंट हो महिला का तो वो हाथ में आएगा। साथ में घर में अगर विधवा माँ हो या बुजुर्ग हो उनको भी पाँच सौ पाँच सौ रुपये मिलेंगे। यानी साथ में ये भी लगभग तीन करोड़ लोगों को मिलेगा, हर को, हर सबको नहीं मिलेगा, लेकिन तीन करोड़ आप सोच लीजिए लगभग उससे तीन करोड़ परिवारों का फायदा ज़रूर होगा। तो ये पैसा उनके हाथ में आएगा। मुफ्त क्या अनाज, थोड़ा बहुत दाल और थोड़ा बहुत पैसा बाहर ना जाकर। अब देखिए इसका मतलब क्या है कि सरकार खुद मान रही है कि हमारे देश में ज़्यादातर लोग गरीब हैं और उनको मुफ्त खाना, मुफ्त बिजली, मुफ्त ऊर्जा देने की ज़रूरत है। अगर नहीं देंगे तो वो ये जो लॉकडाउन है या अभी जो आर्थिक मंदी आने वाली है उसके बाद सरकार खूब खुद एक्सपेक्ट कर रही है कि तीन महीने तक तो चलेगी, इसके बीच उनको अगर आप इस तरीके से सहायता नहीं करेंगे तो वो अपना जीवन नहीं चला पाएंगे, वो अपना अगला अन्न कहाँ से आएगा वो नहीं तय कर पाएंगे। ये सरकार खुद मान रही है। पहली बार हो सकता है शायद तीस साल में, मैं कहूँगा पहली बार, या कम से कम बीस साल में तो पहली बार मैं कहूँगा कि कोई सरकार मान रही है कि इतना जो हमने पूंजीवाद पूंजीवाद मार्केट मार्केट किया है इतने साल से, वो फ्लॉप शो है। एक और चीज सरकार कर रही है, इक्कीस दिन बाद जब लॉकडाउन होने के बाद अगर घर से लोग निकले उनको काम नहीं मिल सकता है, हो सकता है उनको काम ना मिले, इसलिए आप देखेंगे कि हो सकता है मनरेगा के अंतर्गत ज़्यादा काम दिया जाए। बहुत थोड़ा बढ़ाया गया है डेली का जो उनका जो उनको मजदूरी मिलती है उसको बीस रुपये बढ़ा दिया गया है। अगर सौ दिन पूरे साल में मजदूरी मिलेगी तो दो हज़ार रुपये उनके बनेंगे। आप कहेंगे दो हज़ार में होता क्या है? याद रखिएगा कि हमारे देश में ज़्यादातर लोग बहुत ही गरीब है, दो हज़ार उनके लिए बहुत कुछ होता है।
और सबसे ज़रूरी बात यह है, ये सारा पैसा, हाँ मनरेगा वाला पैसा तो काम करके मिलेगा, बहुत सारा पैसा जो आ रहा है इस वक्त वो बिना काम के मिल रहा है। तो आप काम करेंगे तो उसके ऊपर पैसा मिलेगा। ये एक तरीके का साम्यवाद है। साम्यवाद किस टाइप का साम्यवाद है? वो साम्यवाद नहीं जहां पे काम दिया जाता है लोगों को, ये माई बाप सरकार वाली साम्यवाद है। ये ऐसा साम्यवाद है, सोशलिज्म है, जिसमें सरकार गरीबों को हाथ में पैसे डाल रही है ताकि पूंजीवाद बच जाए। क्योंकि दुनिया भर में Coronavirus ने एक चीज सामने ला दिया है कि जो भी पूंजीवाद वाले कंट्रीज हैं, जो मार्केट वाले कंट्रीज हैं, जहां पे कहा जाता है कि खुद अपने आप को संभालो तो पूरा जो समाज है वो संभलेगा, अपने मुनाफे की सोचो तो पूरे समाज का मुनाफा होगा, वहां पे लोग मर रहे हैं, तेजी से मर रहे हैं, क्योंकि सरकार ने उनके लिए कुछ नहीं किया, सरकार ने मेडिकल पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। ये आप देख रहे हैं, चाहे यूरोप हो, अमेरिका हो, कहीं पे भी देखेंगे यही हाल है। तो पूंजीवाद को अगर बचाना होगा, क्योंकि पूंजीवाद डूब रही है, पूंजीवाद को बचाना है तो इसलिए सरकार खर्चा कर रही है, लोगों के हाथ में पैसे दे रही है, माई बाप सरकार बना रही है, नौकरी नहीं देगी, नौकरी देने की क्षमता नहीं है, हाथ में पैसे तीन महीने के लिए। तो ये तीन महीने का साम्यवाद आया है साठ प्रतिशत देश के गरीबों के लिए।